Instagram पर जैसे ही आप अपनी प्रोफाइल पे विजिट करते हो, then three dot पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको supervision लिखा आता है। supervision है क्या, बेसिकली क्या यूज़ है, मैं सब कुछ यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, ए टू जेड एक्सप्लेन करूँगा। एंड सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर दो, यहाँ पर स्क्रॉल कर दो, यहाँ पर भी आपको supervision लिखा आता है। बेसिकली इसको फैमिली के लिए लाया गया है, Instagram में supervision फीचर को फैमिली के लिए ऐड किया गया है। 18 प्लस के लिए ये नहीं है, जिनकी 18 से कम एज है उनके लिए बनाया गया है। फॉर एग्जांपल आप एक पेरेंट हो, आपके बच्चे जो कि 18 प्लस नहीं है, फॉर एग्जांपल आपकी लड़की हो सकती है या फिर लड़का हो सकता है, वो Instagram चलाती है। अब देखिए गाइज, वो Instagram को कितना ज़्यादा चला रही है, कितना टाइम स्पेंड कर रही है, ये पता लगेगा आपको। एंड किसको फॉलो करती है, कौन उसको फॉलो करता है, ये पता चलेगा आपको। एंड किस किस को ब्लॉक करती है, सब कुछ डिटेल्स यहाँ पर आपको पता चल जाएगा। पूरी सेटिंग अपने बच्चे की जो है ना, आप लड़की की या लड़के की पूरी सेटिंग कर दोगे यहाँ पर, आप वो Instagram पे गलत नहीं देख पाएंगे कुछ भी और ज़्यादा यूज़ नहीं कर पाओगे। जितना आप चाहोगे, जितना आप टाइम लिमिट सेट कर दोगे, इतना ही वो Instagram का यूज़ कर पाएंगे। तो जो पेरेंट है उनके लिए तो ये फीचर हेल्पफुल होने वाला है। बट अगर आप किसी फैमिली मेम्बर, आपका कोई फैमिली मेम्बर है, उस पर भी निगरानी करना चाहते हो, उसका भी आप डिटेल चाहते हो कि Instagram पर करती करता क्या है, तो वो भी आप इसके थ्रू पता लगा सकते हो कैसे करना है। या फिर आप एक बी एफ जी एफ हो, भाई आप 18 प्लस होगे फिर आपके लिए फीचर नहीं बना है, लेकिन आप भी इसका यूज़ कर सकते हो। कैसे कर सकते हो सब कुछ एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सिंपली गाइज आपको supervision पे क्लिक करना है। देखिए आप किसी को अगर रिक्वेस्ट कर देते हो तो यहाँ पर ये ऐसे शो करता है और 48 आवर्स में ये जाकर एक्सपायर होता है अगर वो सेटअप नहीं करता है। चलिए यहाँ पर हम प्रैक्टिकली स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपका जो, अगर आप पेरेंट हो, आप अपने बेटा या बेटी का मोबाइल लीजिए, ठीक है, जिसमें उसका Instagram अकाउंट है उसमें जाना है। और अगर आप बी एफ जी एफ हो तो अगर आप बी एफ हो फॉर एग्जांपल, तो अपनी जी एफ का आप मोबाइल लीजिए, उसका Instagram अकाउंट ओपन कर लीजिए, या फिर आप जिस फैमिली मेम्बर पर निगरानी रखना चाहते हो उसका मोबाइल ले लीजिए, ठीक है। अब उसके अकाउंट पर आपको विजिट करना है। जैसे ही आप उसके अकाउंट पर विजिट करते हो, यहाँ पर आपको एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करके देन पर्सनल इंफॉर्मेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सिंपली गाइज यहाँ पर आपको देखना है कि इसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। अगर यहाँ पर देखो जो डेट ऑफ बर्थ है 13 सितंबर 2006 है, 2006, इसका मतलब ये 18 प्लस नहीं है, 18 से कम है। और अगर डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर 18 प्लस है तो supervision वर्क नहीं करेगा, सीधी सी बात है। तो अगर आपकी जीएफ की ज़्यादा हो रखी है यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, तो भाई उसकी 18 से कम करना पड़ेगा, तभी ये फीचर वर्क करेगा, तभी आप उस पर निगरानी कर पाओगे, ठीक है। तो ये सेटिंग आपको पहले करना है। उसके बाद मैं आपसे कहना चाहूँगा इस फीचर को आपको सही यूज़ करना है, बी एफ जी एफ के चक्कर में पड़ के भाई उल्टा सीधा कांड मत कर देना, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। बेसिकली ये पेरेंट के लिए है, पेरेंट को बोल रहा हूँ स्पेशली, आप इसका यूज़ ज़रूर करें अपने बच्चों के लिए, बिकॉज आजकल आपके बच्चे कैसा डाटा कंज्यूम कर रहे हैं, कैसी कैसी वीडियो देख रहे हैं आपको नहीं पता है। आपके बच्चे कितने बिगड़ चुके हैं, आपके बच्चे आपसे कितना आगे निकल चुके हैं। भाई आप अभी के अभी अपने इसका सेट कर लो जिससे कि आपके बच्चे गलत ना देखें, कुछ गलत लोगों से कांटेक्ट ना कर पाए। सारी सेटिंग यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए इतना सब आपने कर लिया है, अब आपको अपना ही मोबाइल में ही आ जाना है। सिंपली गाइस मैं कोई ऐसा अकाउंट लेता हूँ जिससे मैं आपको स्टार्टिंग से एक्सप्लेन कर पाऊँ। तो यहाँ पर मैंने एक ऐसा अकाउंट लिया है जिससे मैं आपको स्टार्टिंग से ही एक्सप्लेन कर पाऊँगा। आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ पर supervision लिखा था, यहाँ पर क्लिक कर सकते हो, अदरवाइज सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाना है, यहाँ पर स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आ जाना है, आपको supervision पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पर आप supervision पे क्लिक करते हो, सिंपली गाइस यहाँ पर आपको फर्स्ट टाइम ऐसे ऑप्शन आएगा, ये सब आप रीड कर सकते हो। मैंने आपको शॉर्टकट में सब कुछ हिंदी में एक्सप्लेन कर दिया है। देन आपको गेट स्टार्टेड कर देना है। अब जैसे ही आप गेट स्टार्टेड करते हो, यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलता है, आपका जो बेटा बेटी है या फिर आपकी जो गर्लफ्रेंड है या फिर आपका जो फैमिली मेम्बर है उसका यूज़र नेम देख लेना है आईडी का। तो यूज़र नेम मैंने देख लिया है फेज ऑफिशियल। सिंपली गाइज यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हो उसका यूज़र नेम, अदरवाइज यहाँ पर आपको करना क्या है, शेयर लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप शेयर लिंक पे क्लिक करते हो देन यहाँ पर आपको सिंपली नेक्स्ट हो जाएगा ऑटोमेटिक। यहाँ पर देखो ऑप्शन मिल जाता है, एक लिंक है जो कि आपको अपने लड़की या लड़के के मोबाइल में सेंड करना है। आप व्हाट्सएप से भी कर सकते हो, instagram चैट से भी कर सकते हो, यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं, फेसबुक से भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है instagram चैट्स, ठीक है। इसके बाद आपके जो बेटे की या बेटी की, भाई मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, आप समझदार हो समझ जाओगे। मैं चाहे गर्लफ्रेंड बोलूँ चाहे बीएफ बोलूँ, ठीक है, जीएफ बीएफ और बेटा बेटी फैमिली मेम्बर का मैं सबका एक नाम रख रहा हूँ बेटा। बस इसी से ही आप समझ जाना मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो आप समझ जाना। बेटा है, अगर आपकी गर्लफ्रेंड है तो बेटा मान लो, ठीक है, और अगर आप पेरेंट हो तो आप अपने बेटा या बेटी दोनों को मान लो। मैं खाली बेटे का नाम लूँगा, बार बार सबका नेम नहीं लूँगा, फैमिली मेम्बर सब एक जगह पर मैंने ऐड कर दिया है, ठीक है। अब जो आपका बेटा है, समझ लो आपकी गर्लफ्रेंड, जिनकी गर्लफ्रेंड है और जिनका बेटा है बेटा है, और जिनकी बेटी है बेटी है। आपका जो बेटा है उसकी आईडी का जो यूज़र नेम है यहाँ पर आपको सर्च करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं यूज़र नेम सर्च करता हूँ फेज ऑफिशियल।
फेज राइंग ऑफिशियल ऑफिशियल यहाँ पर मैंने सर्च किया, देन यहाँ पर आपको सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप सेंड करते हो डन हो गया है। अब आपको यहाँ से कट कर देना है। तो देखिए एक लिंक उसको शेयर हो गया है उसकी चैट में, ठीक है। और ये जब तक के वो बंदा सेटअप नहीं करता, अगर वो बंदा सेटअप कर लेता है 48 आवर्स के अंदर ये लिंक एक्सपायर नहीं होगा। और अगर वो बंदा एक्सेप्ट नहीं करता 48 आवर्स बाद ये जो लिंक है एक्सपायर हो जाएगा, आपको अगेन करना होगा, ठीक है, उसको लिंक शेयर। अब देखिए आपको करना क्या है, अपने बेटे का मोबाइल ले लेना है, देन उसके instagram चैट में चले जाना है। यहाँ पर आप जैसे मैसेज बॉक्स में आते हो, यहाँ पर देखो एक लिंक आएगा, ये आ गया है सैफ मीम पेज की तरफ से, एंड ये एक लिंक ऐसा आता है। सिंपली आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हो तो ये लोडिंग लेता है। देन यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हो थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, देन यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। सिंपली गाइस ये हो गया है सेटअप, यहाँ पर इस तरह से सेटअप हो गया है। अगर चाहो तो आपका बेटा यहाँ से रिमूव भी कर सकता है, अगर उसने रिमूव कर दिया तो ये रिमूव हो जाएगा, बट मैं अभी रिमूव नहीं कर रहा हूँ। देन आपको करना क्या है, अब आपको अपने मोबाइल में आना है, देन आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाना है और यहाँ पर आपको supervision में सिंपली आसानी से आ जाना है। जैसे ही आप supervision में आ जाते हो, यहाँ पर देखो जैसे ही सेटअप हो जाता है वो बंदा एक्सेप्ट कर लेता है, परमिशन दे देता है, आपका बेटा परमिशन दे देता है, तो यहाँ पर उसकी आईडी आ जाएगी। सिंपली उस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट टाइम ऑन instagram, आपका बेटा अब instagram पर जितना भी टाइम स्पेंड करेगा इस मोबाइल में, तो जितना भी टाइम स्पेंड वो instagram पे करेगा तो यहाँ पर आपको ग्राफ के थ्रू पता चलता रहेगा कि आपके बेटे ने इस दिन instagram का इतना यूज़ किया है, इस दिन इतना किया है, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, मतलब यहाँ पर देखो सब कुछ लिखा जाएगा। टू डे भी लिखा है भाई, ट्यूसडे नहीं लिखा है, टू डे लिखा है। तो यहाँ पर सब कुछ ग्राफ में ऐसे लिखा जाएगा। अब अगर आप चाहो तो टाइम को मैनेज भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको पता है आपका बेटा इस टाइम से इस टाइम तक स्कूल जाता है, इस टाइम से इस टाइम तक ट्यूशन जाता है, फिर इस टाइम वो घर पर रहता है, इस टाइम से इस टाइम तक वो फ्री रहता है। वो टाइम अगर आप सेलेक्ट कर दोगे तो उसी टाइम पे वो instagram का यूज़ कर पाएगा, उससे ज़्यादा नहीं कर पाएगा। सिंपली आपको मैनेज टाइम लिमिट्स पे क्लिक करना है, देन यहाँ पर डेली टाइम लिमिट को ऑन कर देना है। सिंपली गाइज देखो यहाँ पर आपको पता होगा आपका बेटा कितना फ्री रहता है, 15 मिनट, 30 मिनट, 45 मिनट, 1 आवर, 2 आवर। तो यहाँ पर आप उसका टाइम सेलेक्ट कीजिए। फॉर एग्जांपल मैं 30 मिनट्स कर लेता हूँ, देन आपको सेट कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर टाइम को ऑन करना है, शेड्यूल ब्रेक, सिंपली आपको इसको ऑन करना है। देन एडिट पे क्लिक करके आपको पता होगा आपका बेटा किस टाइम फ्री होता है। फॉर एग्जाम्पल आपका बेटा सेवन पी एम पर फ्री हो जाता है, यहाँ पर आपको सेवन पी एम कर देना है। और बिजी किस टाइम होता है फिर वो एट एट पी एम पर या सेवन थर्टी पी एम पर। फॉर एग्जांपल मैंने तीस मिनट किया है तो उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर थर्टी पी एम कर देता हूँ, सेवन थर्टी पी एम ये यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया, देन सेटअप कर देता हूँ। उसके बाद Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday सब पर आप चाहो तो कर सकते हो। और भाई आपको पता है संडे को आपका बेटा फ्री भी रहता है, कॉलेज वगैरह ट्यूशन वगैरह नहीं जाता, तो आप इसको हटा भी सकते हो। और <laughs> आपको करना है भाई उस दिन भी बिजी रखना है तो कर सकते हो। देन आपको सेटअप कर देना है। इस तरह से इतना ही यूज़ कर पाएगा। अगर इससे ज़्यादा यूज़ करेगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, आपको अलर्ट कर दिया जाएगा कि आपका बेटा इससे ज़्यादा Instagram यूज़ करने की कोशिश कर रहा है, तो फिर आप उसको कॉल वगैरह करके डांट सकते हो। ठीक है, इतना हो गया। यहाँ पर ग्राफ में आपको टाइमिंग का पता लगता रहेगा, आपका बेटा, आपकी बेटी, आपकी जीएफ, आपका फैमिली मेम्बर कितना Instagram का यूज़ करता है। सेकंड है आपका बेटा किसको फॉलो करता है और आपके बेटे को कौन-कौन फॉलो करता है। जीएफ बीएफ सबके लिए सेम है। ठीक है, आपको सी ऑल पे क्लिक करना है। देखो फॉलोअर्स, फॉलोअर्स का मतलब है आपके बेटे को कौन-कौन फॉलो करता है, वो सब आपको यहाँ पर नजर आएगा। सेकंड है फॉलोइंग, फॉलोइंग का मतलब है आपका बेटा किस किस को फॉलो करता है। देन सबसे ज़्यादा वो किसको कंटेंट शेयर करता है, किसके साथ बातचीत करता है, यहाँ पर आपको ये भी पता चल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपके बेटे को जो फॉलो कर रहा है क्या वो उनके साथ भी बातचीत करता है, उनको भी कंटेंट शेयर करता है। तो यहाँ पर देखते हैं, देखो टू शेयर्ड कनेक्शन, यहाँ पर लिखा है टू शेयर्ड कनेक्शंस, इसका मतलब ये इससे थोड़ा कांटेक्ट रखता है, इसको मैसेज वगैरह करता है और कंटेंट भी शेयर करता है। ठीक है, और अगर फॉलोइंग में आ जाता हो जिसको आपका बेटा फॉलो करता है तो उनमें वो सबसे ज़्यादा किससे बातचीत करता है एंड किसको ज़्यादा कंटेंट शेयर करता है, ये भी आप पता लगा सकते हो। तो यहाँ पर देखो Instagram के पास सबसे ज़्यादा कंटेंट शेयर करता है वो, ये देखो Instagram के पास 47 शेयर्ड कनेक्शन। एंड इसके बाद है आकाश, हाँ अक्षय कुमार, ये देख सकते हो 59 शेयर्ड कनेक्शन। इसका मतलब आपका बेटा जो है सबसे ज़्यादा जो कनेक्शन रखता है अक्षय कुमार से रखता है। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आप चेक कर लेना कि, किससे करता है, अलग भी हो सकता है। अक्षय कुमार से उनसठ शेयर्ड कनेक्शन, इसका मतलब है कि इसके पास ये सबसे ज़्यादा कंटेंट शेयर करता है, सबसे ज़्यादा चैट करता है, सबसे ज़्यादा बात इसी से करता है, ये इससे पता लग जाता है। एंड यहाँ से आप सेटिंग वगैरह भी कर सकते हो, इसमें आप वीकली वगैरह यहाँ पर कर सकते हो सेट, बट मैं यहाँ पर बैक कर देता हूँ। इसके बाद है अकाउंट इन्फॉर्मेशन। आपके बेटे का जो Instagram अकाउंट है वो पब्लिक है, अगर वो प्राइवेट करता है तो आपको पता लग जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं आपको ये देखो अकाउंट आपके सामने अभी पब्लिक है और मैं इसको प्राइवेट करके दिखाता हूँ। सिंपली जैसे मैं प्राइवेट करूँगा तो यहाँ पर भी प्राइवेट हो जाएगा। सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाता हूँ, यहाँ पर मैं जाता हूँ अकाउंट प्राइवेसी, यहाँ पर मैं प्राइवेट अकाउंट कर देता हूँ। सिंपली मैंने कर दिया स्विच टू प्राइवेट अकाउंट। जैसे ही मैं प्राइवेट कर देता हूँ, अब मैं यहाँ पर बैक करता हूँ, बैक करता हूँ, देन supervision पे फिर से क्लिक करता हूँ, देन यहाँ पर फिर से क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखो गाइज प्राइवेट लिखा गया है, अकाउंट प्राइवेट हो चुका है। इसके बाद है सेंसिटिव कंटेंट। आपका जो बेटा है उसने जो सेटिंग कर रखी है सेंसिटिव कंटेंट की, वो स्टैंडर्ड कर रखी है। स्टैंडर्ड का मतलब है आपका बेटा Instagram पर A to Z sensitive content को कंज्यूम कर रहा है। उसके सामने कैसा भी सेंसिटिव कंटेंट आ सकता है, चाहे वो वल्गर हो, न्यूडिटी एंड सेक्सुअल कंटेंट, किसी भी तरह का कंटेंट उसके सामने आ रहा है जिसमें एब्यूज़ किया जा रहा है, इस तरह के सभी कंटेंट वो कंज्यूम कर रहा है जिनको देखकर वो बिगड़ रहा है। उसकी आप सेटिंग कर सकते हो जिससे कि वो सेंसिटिव कंटेंट कंज्यूम ना करे, ना देख पाए। तो करना क्या है, आपको अपने बेटे के मोबाइल में जाना है, सिंपली प्रोफाइल में जाना है, देन थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग एंड प्राइवेसी में चले जाना है। देन यहाँ पर आपको लिखा आएगा सजेस्टेड कंटेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको सेंसिटिव कंटेंट को स्टैंडर्ड से लेस कर देना है। लेस करने के बाद कन्फर्म कर देना है, हो गया है लेस। यहाँ पर स्टैंडर्ड लिखा रहा है, बैक करता हूँ, अगेन क्लिक करता हूँ तो सिंपली गाइज अब आप देख सकते हो यहाँ पर लेस लिखा आ गया है। आपका बेटा ज़्यादा सेंसिटिव कंटेंट कंज्यूम नहीं करेगा, उसके सामने वल्गर कंटेंट नहीं आएगा। देन इसके बाद है who can message your teen, and इसके बाद है who can add your teen to a messaging group. आपके बेटों को कौन मैसेज कर सकते हैं, नो वन कर रखा है, इसका मतलब आपके बेटों को कोई भी मैसेज नहीं कर सकता है, कोई भी रिक्वेस्ट नहीं कर सकता है। Second, who can add your teen to a messaging group, आपके बेटे को ग्रुप में कौन ऐड कर सकता है, कौन मैसेज कर सकता है जो आपके बेटे को फॉलो करता है। फॉलोइंग लिस्ट चेक कर लेना अपने बेटे की, बाकी आप सेटिंग भी कर सकते हो। इसकी सेटिंग कैसे करना है बताता हूँ। देखिए, आपके बेटे को कौन मैसेज करे कौन ना करे। अगर आप चाहते हो कि आपके बेटे को कोई भी मैसेज ना करे, कोई भी उससे कांटेक्ट ना कर पाए, तो आपको करना क्या है, अपने बेटे के अकाउंट पर विजिट करना है। प्रोफाइल में आने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाना है। सिंपली स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको मैसेज एंड स्टोरी रिप्लाईज पे क्लिक करना है। देन इसके बाद यहाँ पर आपको मैसेज कंट्रोल्स पे क्लिक करना है और सबके लिए सेम सेटिंग है, चाहे आपकी बेटी हो बेटा हो या फिर बी एफ जेफ का चक्कर है जिनका, उनके लिए है, और जो फैमिली मेम्बर है उसके लिए भी कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो मैंने जो सभी सेटिंग कर रखी है 18 से कम वाले के लिए ये सब कर रखी है। यहाँ पर देखो सब कुछ आपको डोंट रिसीव कर देना है। योर फॉलोअर्स ऑन Instagram, जो आपके बेटे को फॉलो करता है वही आपके बेटे को रिक्वेस्ट आई मीन रिक्वेस्ट भी कर पाएगा और मैसेज भी कर पाएगा, और जो आपके बेटे को फॉलो नहीं करता वो आपके बेटे को मैसेज नहीं कर पाएगा। बहुत बार ऐसा होता है कि आपका बेटा उसको फॉलो नहीं करता, उसको बोलता है कि मुझे फॉलो मत कर, बट उससे बात करता है मैसेज में। अगर आपने ये सेटिंग करवा दिया ना don't receive request your followers on Instagram के अंदर, तो आपके बेटे को वही मैसेज कर पाएगा, वही रिक्वेस्ट कर पाएगा जो आपके बेटे को फॉलो करता है। तो यहाँ पर आप ये सब सेटिंग करवा देना, don't receive, don't receive, Facebook की तरफ से कोई मैसेज ना कर पाए एंड फेसबुक फ्रेंड कोई मैसेज ना कर पाए, डोंट रिसीव करवा देना। एंड इसके बाद है people with your phone number, आपके फ़ोन नंबर जो फ़ोन नंबर के थ्रू करता है ना, तो उसको भी डोंट रिसीव करवा देना। इसके अलावा यहाँ पर है other on Facebook don't receive करवा देना, other on Instagram don't receive करवा देना। इसके बाद आता है ग्रुप की सेटिंग, वो can add you to groups, तो यहाँ पर आप रखना only people you follow on Instagram, जो आपके बेटे को फॉलो करता है वही ग्रुप में ऐड कर पाए, वही मैसेज कर पाए। इसके अलावा एवरी एवरी वन ऑन instagram मत कर देना, इससे क्या होगा कोई भी ग्रुप में ऐड कर पाएगा, गंदे ग्रुप में भी कोई ऐड कर सकता है, ठीक है। तो ये सेटिंग कर देना। इसके बाद है ब्लॉकेड अकाउंट्स, यहाँ पर आप देख सकते हो आपका बेटा किस किस को ब्लॉक करता है, ठीक है। ब्लॉकेड अकाउंट्स पे जैसे क्लिक करोगे, अभी आपके बेटे ने किसी को ब्लॉक नहीं कर रखा है, और जैसे वो ब्लॉक करता है आपको पता चल जाएगा किस किस को ब्लॉक करता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर लाइव करके दिखाता हूँ, आपके बेटे का फॉर एग्जांपल मोबाइल है, यहाँ पर मैं किसी को ब्लॉक करता हूँ, इन भाई को डॉक्टर साहब को मैं कर देता हूँ सिंपली ब्लॉक, यहाँ पर मैंने किया ब्लॉक, और जैसे ही ब्लॉक हो जाता है, अब देखो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा, बैक करता हूँ, अगेन क्लिक करता हूँ, यहाँ पर देखो ब्लॉकेड अकाउंट्स, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर इन डॉक्टर जी को मैंने अभी ब्लॉक किया है, तो यहाँ पर आ जाएगा जिस जिसको आपका बेटा ब्लॉक करता है वो सबकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगा इस तरह से। इसके बाद है रिमूव का ऑप्शन, अगर आप रिमूव कर दोगे तो जो ये लिंक है आपके बेटे से आपका Instagram अकाउंट ये हट जाएगा। एंड देखो जितना टाइम स्पेंड होता रहेगा डेली का वो यहाँ पर आता रहेगा। 12 मिनट यहाँ पर हमारा अभी देखो Instagram ओपन है ना, 12 मिनट यहाँ पर एवरेज आ चुका है, 12 मिनट हमने यूज़ कर लिया है Instagram का आपके बेटे ने, ठीक है। इस तरह से आप इसकी पूरी सेटिंग कर सकते हो। आपको इन फ्यूचर इसको रिमूव करना है, या तो आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो या फिर आपका बेटा भी कर सकता है। आपका बेटा कैसे कर सकते हैं, अगर आपको करना है तो आप यहाँ पर रिमूव पे क्लिक करके कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर आपको जाना है प्रोफाइल पे, देन प्रोफाइल पे आ जाना है, देन थ्री डॉट पे क्लिक करके supervision में आ जाना है। देन यहाँ पर आपका बेटा जैसे ही यहाँ पर ऊपर की ओर रिमूव लिखा आता है, रिमूव पे क्लिक करेगा, देन रिमूव supervision कर देगा, तो यहाँ पर हो जाएगा ये रिमूव। सिंपली गाइज ये हो गया है इधर से रिमूव, ठीक है। यहाँ पर आप यूज़फुल है तो यूज़फुल कर देना, अदरवाइज़ और कुछ भी कर सकते हो, डिसमिस कर देना। इसके बाद ये तो हो गया इस मोबाइल का काम कदम आपके बेटे का। और अगर आपको रिमूव करना है इधर से देखो वैसे रिमूव हो गया है, आपको बैक करना है, प्रोफाइल पे क्लिक करना है, ये रिमूव हो चुका है इस तरह से, ठीक है। अब ये रिमूव हो गया है और जो आपने टाइम सेलेक्ट किया था देखो उससे ज़्यादा आपका बेटा आपका Instagram यूज़ नहीं कर पाएगा। हाँ जी, जैसे ही टाइम कंप्लीट होता है, जैसे कि आपने 30 मिनट सेलेक्ट किया है, 30 मिनट वो Instagram का यूज़ कर लेता है, तो 30 मिनट के बाद उसका Instagram ऑफ हो जाएगा। देन वो रिक्वेस्ट का ऑप्शन देगा आपको, अगर वो रिक्वेस्ट करता है तो आपको अगर रिक्वेस्ट अप्रूवल देते हो आप, आप supervision के अंदर आकर रिक्वेस्ट को अप्रूवल देते हो, तभी अगर आप टाइम बढ़ाओगे तो वो यूज़ कर पाएगा, अदरवाइज 24 आवर्स के अंदर जितना टाइम सेलेक्ट किया है उतना ही Instagram का यूज़ कर पाएगा। आई होप आप लोगों की समझ में supervision ए टू जेड आ गया होगा। वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।